Hey guys, welcome back to channel. तो गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ mehandi lagane ka tarika. अगर गाइस अगर आप मेहंदी सही तरीके से अप्लाई करते हो ना तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मतलब कि मेहंदी का सही तरीके से यूज कैसे करना चाहिए जिससे आपको दुगना रिजल्ट मिले। जैसे कि पहले वीडियो में आप देख सकते हो बाल कितने ज़्यादा आपको ड्राई दिख रहे हैं, रफ दिख रहे हैं और बिल्कुल भी साइन नहीं है बाल में। वही दूसरे वीडियो में आप देख रहे हो कि बाल में कितना बढ़िया साइन आया है और कितना सुंदर कलर आया है। तो गाइस जो लोग पार्लर जाकर रिबॉन्डिंग कराते हैं, केराटिन ट्रीटमेंट कराते हैं, कलर ट्रीटमेंट कराते हैं, आज ये वीडियो आप देख लीजिए, ये सब कराना आप भूल जाओगे। ये सारी चीज़ें आपको एक ही वीडियो में मिलने वाले हैं। यानी कि मेहंदी लगा के आप अपने बालों को सॉफ्ट सिल्की स्मूथ बना सकते हो और बहुत ही सुंदर सा कलर भी आपके बालों में आने वाला है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, बहुत लोग ये भी बोलते हैं कि मेहंदी लगाने से ना उनके बाल और ज़्यादा गिरते हैं, लेकिन अगर आपने इस तरीके से आज मेहंदी लगाया तो आपके बाल गिरेंगे ही नहीं। यानी कि अगर गिर भी रहे हैं ना तो फिफ्टी परसेंट तक पहली बार में ही आपको गिरना रुक जाएँगे और दुगनी तेज़ी से ये आपके बाल बढ़ने स्टार्ट हो जाएँगे और आपके बालों में टेक्सचर में भी सुधार आएगा। जिनका बाल बहुत ज़्यादा रफ रहता है, डैमेज रहता है, कुछ भी करने के बाद तो उसमें सुधार नहीं आता है। अगर इस तरीके से रेगुलर वे में अगर आप मेहंदी अप्लाई करते हो तो आपके बालों में बहुत ही अच्छा सुधार आता है। तो चलिए हम जानते हैं कैसे मेहंदी लगाना है और स्टार्ट करते हैं आज का ये video. So let's start. So guys mehndi लगाने से पहले हमें मेहंदी को घोलना होगा। तो इसे घोलने के लिए मैं यहाँ पे पानी रेडी कर रही हूँ और अगर आप इस तरीके से पानी रेडी करते हो और मेहंदी को घोलते हो तो उसका रंग बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैंने डेढ़ गिलास पानी लिया है, इसमें आपको डालना है चाय पत्ती, जो कि हम खाने में यूज करते हैं। काला चाय पत्ती डालना है, ना कि ग्रीन चाय पत्ती, ठीक है। अब इसे क्या करना है, आपको उबलने देना है। उसके बाद इसमें हम कुछ और भी चीज़ें ऐड करेंगे जिससे हमारे बाल सॉफ्ट सिल्की होंगे और बालों का गिरना भी रुकेगा। उसके बाद इसमें आपको डालना है मेथी दाना। मेथी में vitamin C, vitamin A, calcium, folic acid और आयरन जैसे के बहुत सारे ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कि आपके बालों को गिरने से रोकते हैं, उसे घना बनाते हैं, मजबूत बनाते हैं, चमकदार बनाते हैं। और इस मेथी के बीज में मौजूद आयरन जो ब्लड सर्कुलेशन को भी अच्छा बनाता है। तो इसमें मैं लगभग तीन से चार चम्मच मेथी दाना ऐड कर रही हूँ। उसके बाद इसमें आपको डालना है कलौंजी। कलौंजी भी बहुत ही पावरफुल मसाला होता है। इसमें भी बालों को झड़ने की, रोकने की बहुत ज़्यादा ताकत होती है। ये बहुत ही अच्छा कंडीशनर का भी काम करता है और बालों को झड़ने से रोकता है। इसमें पाया जाने वाला एमिनो एसिड बालों को लंबे समय तक सफ़ेद होने से बचाता है। अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो अगर आप कलौंजी का यूज करते हैं तो वहाँ पर रुक जाएगा और आपके बाल धीरे-धीरे काले होने भी स्टार्ट हो जाते हैं। उसके बाद हम इसमें नींबू ऐड करेंगे। सो गाइस नींबू डालेंगे लेकिन अभी नहीं डालना। अभी डालने से क्या होगा कि ये जो हमारा कलर चढ़ता है हमारे बालों में, उसका कलर फटने लगता है, मतलब कि बहुत अच्छा कलर नहीं आता है। इसीलिए जब ये पूरी तरीके से उबल के आधा जब हमारा पानी रह जाएगा और जब हम मेहंदी को घोलेंगे उस टाइम हम इसमें नींबू का यूज करेंगे।
तो यहाँ पे मेहंदी के लिए मैं यहाँ पे Neha mehandi का यूज कर रही हूँ। आप चाहो तो कोई भी मेहंदी यूज कर सकते हो जो भी आप यूज करते हो। तो मैं नेहा और नूपुर ये दो ही मेहंदी यूज करती हूँ, बहुत ही अच्छा मेहंदी है और आप चाहो तो यूज कर सकते हो। तो पूरा का पूरा पैकेट मैं इसमें डालूंगी because mehndi जितना भी डालो कम ही पड़ जाता है। और लास्ट में आप देखिएगा जब मैंने मेहंदी लगाया वो थोड़ा कम पड़ ही गया था, ठीक है। अभी जो पानी है इसे मैंने छान कर ठंडा कर लिया है। अब इसमें हम धीरे-धीरे डालेंगे और इसे घोलेंगे। एकदम से जब पानी डालते हैं ना तो क्या होता है, इसमें गुठलियाँ पड़ जाता है और ये जल्दी टूटता नहीं है। और जब आप बालों में अप्लाई करोगे तो गुठलियाँ बालों में फंस जाता है और हमें अच्छा कलर नहीं देता है। इसीलिए मेहंदी घोलने का भी तरीका आपका सही होना चाहिए। अच्छी तरीके से आपको थोड़ा-थोड़ा पानी करके डालना है ताकि गुठलियाँ ना बने। तो इसी तरीके से मैं इसे मिलाती हूँ और आप चाहते हो कि जल्दी मिल जाए तो इसके लिए आप बड़े चम्मच का यूज कर सकते हो। तो मैं ये बड़े चम्मच का यूज़ करती हूँ, बहुत ही जल्दी अच्छे से मिल भी जाता है और बहुत जल्दी हमारा मेहंदी तैयार भी हो जाता है। तो अब देखिए ये हमारा मेहंदी पूरी तरीके से घुल चुका है। इसे थोड़ा सा हम और पतला करेंगे, आगे जो भी चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे। तो चलिए अब इसमें हमें ऐड करना है नींबू। नींबू क्या करेगा, आपके बालों में बहुत अच्छा साइन लाएगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रूखे रहते हैं, उसमें बिल्कुल भी साइन नहीं है, तो इसमें बहुत ही अच्छा साइन भी लाता है। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा ड्रैम डैंड्रफ है उसे भी वो कम करता है। तो लगभग आधा मैं इसमें नींबू डाल रही हूँ और ये जो आप देख रहे हैं नींबू का इसमें जो बीज गिर रहा है इसे ज़रूर निकालें, नहीं तो ये आपके बालों में फंसेगा और बहुत ज़्यादा इरिटेशन करता है। तो मैंने गलती कर दिया, मुझे छन्नी में डाल के छानना चाहिए था। तो चलिए अब हम इस बीज को निकाल लेते हैं और प्रॉपर तरीके से हम मैंने बीज को निकाल लिया है। अब हमारा ये मेहंदी, अब ये मत सोचिए कि मेहंदी रेडी हो गया। अब इसमें कुछ और भी चीज़ें डालेंगे जो आपके बालों को एक्स्ट्रा सॉफ्टनेस देगा और सिल्कीनेस प्रोवाइड करेगा। तो इसमें हम लगभग तीन विटामिन ई कैप्सूल डालेंगे। जिनके बाल मेहंदी लगाने के बाद बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, उनके बाल ड्राई नहीं होंगे अगर इसमें आप विटामिन ई कैप्सूल का यूज करते हो। तो मैं लगभग तीन से चार विटामिन ई कैप्सूल डालूंगी जो आपकी बालों में बहुत ही अच्छा शानदार सा सॉफ्टनेस लाता है, सिल्कीनेस लाता है और लंबे समय तक जो आपका बाल है फ्रीजीनेस से दूर रहता है। उसके बाद मैं इसमें कोकोनट ऑयल यूज करने वाली हूँ। अगर आप कोई और दूसरा ऑयल यूज करते हो जो भी आपको सूट करता है उसमें डाल सकते हो, बट कोकोनट ऑयल काफ़ी अच्छा होता है, बहुत अच्छा कंडीशन का काम करता है, बालों को सॉफ्ट बनाता है, सिल्की बनाता है। तो इसमें लगभग मैंने थोड़ा सा डाल दिया है because जब हम मेहंदी लगाते हैं तो हमारे बाल ड्राई होते हैं, धुले होते हैं, बिना तेल का बाल होता है तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई होते हैं। तो इसीलिए इसमें थोड़ा सा ये सारी चीज़ें ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब अच्छी तरीके से हमारा ये मिक्सर रेडी हो चुका है। अब इसे हम ओवरनाइट रखेंगे या फिर तीन से चार घंटे तक आपको रहने देना है ताकि जो भी चीज़ें हमने इसमें डाले हैं वो मिल के और भी अच्छा पावरफुल हमें रिज़ल्ट दे सके। तो इसे मैं ओवरनाइट रखूँगी ताकि बहुत ही अच्छा हमें रिज़ल्ट मिल सके। लेकिन अगर आप चेक करना चाहो तो अभी आप चेक कर सकते हो। थोड़ा सा उंगली में डाल के जब आप देखोगे तो अभी आपका कलर चढ़ना स्टार्ट हो जाएगा।
तो गाइज़ अब हमारा मेहंदी पूरी तरीके से रेडी हो चुका है, तो हम इसे अप्लाई करेंगे। तो मैं सुबह में इसे अप्लाई करती हूँ। मुझे उठना होता है पाँच बजे, तो मैं साढ़े चार में ही उठती हूँ और आधा घंटा मेहंदी लगाने में लग जाता है। मेहंदी लगा के उसके बाद मैं पूरा काम करती हूँ, तो लगभग तीन से चार घंटे तक ईजी से हमारे balo me mehandi रहता है और हमारा टाइम भी ख़राब नहीं होता है। तो मैं सोकर उठी, मैंने फेस वॉश कर लिया, उसके बाद मैं मेहंदी बालों में अप्लाई करूँगी। खुद से जब हम अप्लाई करते हैं ना तो कुछ हमारे बाल के जो पार्ट होते हैं ना वो छूट जाते हैं, बट कोई बात नहीं। अ, अगर आपके पास कोई हो हेल्पर तो उससे आप बोलिए लगाने को। अगर उस तरीके से अगर आप लगाते हो एक एक बाल पकड़ के तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट हमें मिलता है। बट बहुत लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं होता है तो क्या करें, हाथों से ही लगाना है। तो इस तरीके से एक एक लेंथ मतलब कि एक एक पार्ट आपको लेना है और पार्ट में अप्लाई करना है। अगर आप मोटा मोटा पार्ट लोगे ना तो क्या होगा कि बालों में मेहंदी अच्छी तरीके से नहीं लगेगा, इसीलिए पतला पतला आपको सेक्शन लेना है और इसमें बालों में अच्छी तरीके से मेहंदी लगाना है। लेंथ के साथ साथ आप बालों की जड़ों में भी मेहंदी लगाएं। कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, मेहंदी लगाने से पहले जो आपके बाल है बिल्कुल ही ड्राई होने चाहिए, ऑयली नहीं होना चाहिए बाल में। अगर बाल में ऑयल होगा तो आपका मेहंदी का रंग अच्छा खासा नहीं चढ़ेगा। अब बाकी की तरह इस तरीके से मैंने मेहंदी लगा लिया है। अब आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलर चढ़ा है हाथ में, और जब हमने थोड़े देर तक ही रखा था। तो चलिए अब हम अपने बालों को धोते हैं और देखते हैं कैसा हमें रिज़ल्ट मिला है। तो लगभग तीन से चार घंटे तक इसे रहने देना है, उसके बाद शैम्पू की हेल्प से धो लेना है। अगर आपको और भी बेहतरीन रिज़ल्ट चाहिए तो जब आप मेहंदी में बाल, बाल में मेहंदी लगाते हो तो उस दिन सिर्फ और सिर्फ पानी की हेल्प से वॉश कीजिए, शैम्पू का यूज़ मत कीजिए। अगले दिन आप शैम्पू का यूज़ कीजिए तो आपको और भी बेहतरीन वाले रिज़ल्ट मिलेंगे। तो आप गाइस देख सकते हो बाल में कितना अच्छा कलर चढ़ा है, कितना ज़्यादा सॉफ्ट और शाइनियर आपको बाल दिख रहे हैं। तो इसी तरीके से आप भी अपने balo me mehandi लगाइए और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। गाइस ये जो मानसून सीजन चल रहा है ना, इसमें बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, तो इस तरीके से अगर आप balo me mehandi लगाइएगा तो बाल गिरने भी आपके रुक जाएंगे। तो गाइज़ ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो गाइज़ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.